Welcome back guys to our channel Digital Tyari. मेरा नाम है चेतन पारिक। गाइस अपन RS Aggarwal सॉल्व कर रहे थे इंग्लिश वाली जो बुक है उसमें time and work का चैप्टर चल रहा था। 106 नंबर क्वेश्चन से आगे के क्वेश्चन अपन इस वीडियो के अंदर सॉल्व करते हैं। प्रीवियस पार्ट्स के अंदर अपन ने पहले के क्वेश्चन किए थे, ठीक है। तो शुरू करते हैं। देखो 106 नंबर क्वेश्चन से आगे के क्वेश्चन आप भी साथ साथ में सॉल्व करते रहे। क्या कह रहा है ये question, 10 man and 15 women together can complete a work in 6 days. 10 आदमी और 15 महिलाएं किसी काम को 6 दिन में कंप्लीट कर सकती है, ये अपन को गिवन है। आगे क्या दे रहा है, it takes 100 days for one man to complete the same work alone. अगर एक आदमी अकेला काम करता है तो उसको 100 दिन का टाइम लगता है। तो मैं क्या कर देता हूँ कि टोटल काम को 100 यूनिट ही मान लेता हूँ। टोटल काम को मैंने क्या मान लिया, 100 यूनिट ही मान लिया, ठीक है। अगर मैंने टोटल काम 100 यूनिट माना है और एक आदमी इन 100 यूनिट को करने में 100 दिन का समय लगाता है तो उस मैन की यानी एक आदमी की एफिशिएंसी कितनी आएगी मेरे पास, एक यूनिट आएगी, है या नहीं है। और यही 100 यूनिट का काम करने में 10 आदमी और 15 महिलाओं को 6 दिन का समय लगता है। तो यहाँ से इस तरीके से काम पूरा हो जाएगा। तो इसको मैं इक्वल कर देता हूँ 100 यूनिट के। यहाँ तक क्लियर है। अब अपन को पूछा क्या है क्वेश्चन में, how many days will be required for one woman alone to complete the same work. एक महिला को इस पूरे काम को कंप्लीट करने में कितना टाइम लगेगा। तो मैं क्या लिख देता हूँ, देखो मैन की जगह एक यूनिट लिख देता हूँ, ठीक है। मैन की जगह एक यूनिट लिख देता हूँ। कितना आएगा इधर, 10 प्लस 15 वुमेन इंटू 6 जो है उसको मैं सामने भेज देता हूँ। कितना हो जाएगा, देखो 50 बाई 3 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 50 बाई 3। इसको फर्दर वापस मैं 3 को इधर ही भेज देता हूँ ताकि अपन आगे इसको सॉल्व कर सकें। कितना आएगा इधर, 45 वुमेन और 50, ठीक है। यहाँ से देखेंगे अपन 45 वुमेन is equal to मुझे मिल रहा है 50 माइनस 30 यानी 20। तो वुमेन यहाँ से मुझे कितना मिल रहा है, 20 अपॉन 45। 5 से कैंसिल आउट किया तो कितना मिल रहा है, 4 बाई 9। ये जो 4 बाई 9 है वो क्या है, एफिशिएंसी है एक महिला की। अगर एक महिला एक दिन में इतना काम कर सकती है, 4 बाई 9 यूनिट जितना काम कर सकती है, तो 100 यूनिट का काम करने में उसको कितना टाइम लगेगा। तो मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, 100 डिवाइडेड बाई 4 बाई 9, ये जो 9 है वो यहाँ पे अपने पास ऊपर आ जाएगा। क्लियर है। अब क्या कर देते हैं, इसको सॉल्व करना है अपन को। देखो सिंपल तरीके से यहाँ पे कितना आ रहा है, 25, 4 से काटा मैंने 25 आ रहा है, और 9 इंटू पच्चीस कितना होता है अपन को पता है, 225 होता है। क्लियर है। तो ये अपन को क्वेश्चन में ये पूछा है कि उसको कितने दिन लगेंगे एक महीना को, एक महिला को काम करने में, तो कितना टाइम लगेगा, 225 दिन का टाइम लगेगा। ऑप्शन के अंदर नहीं है तो अपना आंसर क्या होगा, नन ऑफ these होगा। क्लियर है। I hope आपको ये वाला सवाल समझ में आया होगा। आगे चलते हैं, देखो नेक्स्ट सवाल की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, a man, a woman and a boy can do a piece of work in 6 days, 9 days and 18 days respectively. How many boys must assist one man and one woman to do the work in one day. मैं क्या कर देता हूँ, देखो मैन, वुमेन और बॉय एक एक, ये सारे के सारे जो है ना एक एक है।
इनको जो डेज लगते हैं वो अपन को गिवन है सिक्स नाइन एंड एट। मैं क्या कर देता हूँ, टोटल काम को एटीन ही मान लेता हूँ। तो यहाँ से मुझे एफिशिएंसी कितनी मिलेगी, इसकी तीन मिलेगी, वुमेन की कितनी मिलेगी दो मिलेगी, और बॉय की कितनी मिलेगी वन मिलेगी। यहाँ तक देखो क्लियर है या नहीं है। क्वेश्चन अपन को कह रहा है कि मुझे ये अट्ठारह यूनिट का काम करवाना है। किससे करवाना है, एक तो आदमी होना चाहिए, एक महिला होनी चाहिए, और क्वेश्चन कह रहा है कि कितने बॉयज उसके साथ काम पे लगाऊं ताकि ये काम एक दिन में खत्म हो जाए। देखो यही है सिंपल सी क्वेश्चन जो था, मैंने उसको देख के इक्वेशन बना ली। अब यहाँ पे वैल्यू पुट करना है, अपना आंसर अपन को मिल जाएगा। एम की जगह आपको थ्री रखना है तो ये कितना हो जाएगा, देखो थ्री हो जाएगा पूरा हटा रहा हूँ यहाँ से। वुमेन की जगह टू रखना है तो यहाँ से ये पूरा का पूरा हटा रहा हूँ, यहाँ पे कितना हो जाएगा टू, और बॉय की जगह मुझे एक रखना है तो ये यहाँ से पूरा हट जाएगा और इसकी जगह एक आएगा, एक को लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं है। कितना आएगा देखो eighteen is equal to three plus two कितना होता है फाइव प्लस एक्स, और इस वन की भी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, वन तो कोई फर्क नहीं देगा। यहाँ से देखो x की वैल्यू कितनी आएगी एटीन माइनस फाइव यानी कितना थर्टीन। तो अगर एक आदमी और एक महिला के साथ तेरह लड़कों को काम पे लगा दिया जाए तो वो जो काम है अठारह यूनिट का, वो अठारह यूनिट का जो काम है वो एक दिन में खत्म हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका क्या हो गया आंसर। क्लियर है। देखो अगर कोई क्वेश्चन बीच में मिस होता है तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है, वो क्वेश्चन नंबर आपको नोट करके रखना है। वीडियो खत्म होने के बाद वो क्वेश्चन आपको खुद को करना है, वो आप आसानी से कर लोगे क्योंकि वो बिल्कुल सेम टाइप के होंगे जो मैं आपको यहाँ पे करवा रहा हूँ, या बिल्कुल सिंपल तरीके से वो सॉल्व हो सकते हैं। देखो अगला सवाल क्या है, if three man and nine boys can finish a work in twenty one days. इस बार देखो एक थोड़ा सा यहाँ पे चेंज है। पहले जो अब तक अपन ने एक दो सवाल किए उनमें क्या होता था, three man and nine boys इस तरीके से कुछ लिखा हुआ मिलता था, तो अपन कर देते थे three man plus nine boy कर देते, प्लस लगा देते थे। लेकिन इस बार देखो बीच में आपको क्या दे रखा है, और दे रखा है। और का मतलब क्या है यहाँ पे कि या तो तीन आदमी काम करे चाहे नाइन लड़के काम करे, काम तो इक्कीस दिनों के अंदर ही पूरा होगा। तो जब भी और का केस बनता है उस केस में अपन प्लस का साइन नहीं लगाएंगे, यहाँ पे क्या लगाएंगे, इक्वल का साइन लगाएंगे। तो चाहे तीन आदमी काम करे तो भी उनको इक्कीस दिन लगेंगे, चाहे नौ लड़के काम करे तो भी उनको इक्कीस दिन का टाइम लगेगा। यहाँ तक क्लियर है। यहाँ से मैं क्या कर देता हूँ, एम अपॉन बी निकाल देता हूँ। देखो तो एम अपॉन बी देखो क्या निकलेगा, इक्कीस से इक्कीस तो कट गया और नाइन बाई थ्री कितना हो जाएगा, थ्री बाई वन। ये मैन और बॉय की एफिशिएंसी का रेशियो आ गया। ये जो रेशियो आपको मिला है, चाहे वो आप यहाँ पे पुट करो चाहे आप यहाँ पे पुट करो, आपको सेम ही वैल्यू मिलेगी। और वो जो सेम वैल्यू होगी वो अपना क्या होगा, टोटल वर्क होगा। क्या होगा, टोटल वर्क। तो मैं क्या कर देता हूँ, ये जो वैल्यू है वो यहाँ पे पुट कर दूँ, ठीक है। तो ये जब वैल्यू यहाँ पे मैं पुट करता हूँ ये कितना हो जाएगा, थ्री इंटू थ्री नाइन हो गया, और नाइन इंटू ट्वेंटी वन मुझे करना है, कितना मिलेगा, नाइन इंटू ट्वेंटी वन करने पर मुझे कितना मिला, वन एट नाइन। क्लियर है या नहीं है? ये जो वन एट नाइन है वो अपना टोटल वर्क है, ठीक है। अब आगे पूछा क्या है क्वेश्चन के अंदर, अपन को पूछा है in how many days can five man and six boys together do the same piece of work. कितने दिनों में पांच आदमी और छह लड़के इस काम को, काम क्या था अपने पास वन एटी नाइन यूनिट का, कितना टाइम लगेगा, कितने दिन का टाइम लगेगा।
बस यहाँ पे वैल्यू रखनी है अपन को एम और डी की और इसको सॉल्व करना है। कितना आएगा देखो 189, एम की जगह जब आप थ्री रखते हो कितना हो जाएगा पंद्रह, और पंद्रह और यहाँ पे बी की जगह एक रखते हो ये कितना हो जाएगा छह, पंद्रह और छह कितने होते हैं अपने पास इक्कीस होते हैं, और 189 के अंदर जब आप 21 से डिवाइड करोगे आपको कितना मिलेगा नौ मिलेगा। आई बात समझ में? तो कितने दिनों में काम पूरा हो रहा है, नौ दिनों में काम पूरा हो रहा है। ऑप्शन के अंदर नहीं है तो अपना आंसर क्या होगा, नन ऑफ these. Clear है? चलते हैं देखो अगले सवाल की तरफ। नेक्स्ट सवाल आपके सामने, आप खुद ट्राई करें। पहले क्या कह रहा है ये क्वेश्चन कि चाहे नौ आदमी काम करे तो भी काम 99 डेज के अंदर पूरा होगा, चाहे छह वुमेन काम करे तो भी काम 99 डेज के अंदर पूरा होगा, और चाहे चार लड़के काम करे तो भी काम 99 डेज के अंदर पूरा होगा। देखो ये लिखा है और और करके लिख रखा है और लास्ट में 99 डेज है। आगे क्या पूछा गया है, how many days will one man one woman and one boy together take to finish the same work. एक एक अगर तीनों के तीनों हो तो उस काम को करने में कितना टाइम लगेगा, ठीक है। तो यहाँ से देखते हैं क्या है कि 99 तो सारे सारे कैंसिल हो, हो जाएंगे, और दो से भी मैं अगर सबको कैंसिल आउट कर देता हूँ, यहाँ से मुझे क्या मिलेगा देखो m, यहाँ पे कितना मिलेगा थ्री डब्ल्यू, और यहाँ पे कितना मिलेगा मुझे टू बॉय। आई बात समझ में? अगर मैं इन सबको देखो के मानता हूँ, अगर इन सबको के मानता हूँ, यहाँ से मुझे m कितना मिलेगा के, m कितना मिलेगा के, डब्ल्यू कितना मिलेगा देखो के बाई थ्री, और बॉय कितना मिलेगा के बाई टू। है या नहीं है, है या नहीं? देखो यहाँ से इस तरीके से सॉल्व करके रखना है। अब के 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 सारे के सारे कैंसिल आउट कर देता हूँ, मुझे क्या मिलेगा वन, वन बाई थ्री और वन बाई टू। सबको छह से मल्टीप्लाई करा दो ताकि ये फ्रैक्शन हट जाए। तो कितना आएगा देखो सिक्स, यहाँ पे कितना आएगा टू, और यहाँ पे कितना आएगा थ्री। ये क्या है, एक आदमी, एक महिला और एक लड़के की एफिशिएंसी का रेशियो है। हालांकि आप इस चीज को बिल्कुल सिंपल तरीके से भी कर सकते थे, कैसे करना है वो भी बता देता हूँ। ये तो मैंने आपको बताया बेसिक तरीका है कि ये आया कहाँ से है। देखो सिंपल तरीका क्या होता है इस चीज को करने का कि 99 तो सारे के सारे कट गए, अपन को क्या मिलता टू मैन, सिक्स वुमेन और फोर बॉयज। ये इसको काट दो आप, टू से ये थ्री से कट गया और ये टू से वन टाइम्स कट गया। करना क्या है, मैन, वुमेन और बॉय की एफिशिएंसी निकालनी है, तो आपके पास ये जो चीज है उसका रेसिप्रोकल कर लो। थ्री है तो वन बाई थ्री कर लो, टू है तो वन बाई टू कर लो, ठीक है। इन सबको सिक्स से मल्टीप्लाई करा लो डायरेक्टली, तो कितना आएगा सिक्स, टू और थ्री। के वगैरह की लेने की जरूरत नहीं, हालांकि ये जो चीज है वो के वाली मेथड से ही आई है, आपको डायरेक्ट अब याद रखना है कि डायरेक्ट रेसिप्रोकल कर लो। आपको एफिशिएंसी का रेशियो मिल चुका है। अब ये जो एफिशिएंसी का रेशियो है आप कहीं पे भी पुट कर सकते हो, चाहे आप यहाँ पे पुट करो, चाहे यहाँ पे पुट करो, चाहे आप यहाँ पे पुट करो, आपको जो है एग्जैक्ट वैल्यू मिलेगी, सेम वैल्यू मिलेगी। और वो क्या होता है, अपना टोटल वर्क होता है, ठीक है। वो क्या होता है, टोटल वर्क होता है। तो ये वैल्यू अपन पुट कर देते हैं, मैं यहाँ पे पुट कर दूं मैन में, तो यहाँ पे देखो कितना आएगा टू इंटू मैन की जगह मैं सिक्स लिख देता हूँ और यहाँ पे कितना लिख देता हूँ नाइनटी नाइन। तो नाइनटी नाइन इंटू टू तो हो गया वन नाइनटी एट और इंटू सिक्स मुझे करना है। देखो इसको मल्टीप्लाई भी नहीं करते अपन, तो डायरेक्ट सॉल्व कर लेंगे। आगे क्या पूछा गया है कि ये जो काम है वो कौन कौन करता है, एक आदमी, एक महिला और एक लड़का, सब एक एक है तो इन सबको ऐड कर लो। देखो कितना आ रहा है, ये ग्यारह मिल रहा है मुझे, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा हटा के मैं यहाँ पे क्या लिख रहा हूँ, ग्यारह। ग्यारह से इसको कैंसिल आउट करता हूँ वन और एट टाइम्स में, ठीक है। और अट्ठारह इंटू छह मुझे कितना मिलता है, अट्ठारह इंटू छह हो जाएगा अपने पास एक सौ आठ। अट्ठारह इंटू छह कितना हो जाएगा, एक सौ आठ। एक सौ आठ ऑप्शन के अंदर अगेन नहीं है तो अपना आंसर क्या होगा, नन ऑफ these. आई बात समझ में नहीं आई? I hope आपको लॉजिक पूरी तरीके से क्लियर हो गया होगा और आप साथ साथ में जरूर ट्राई कर रहे होंगे। देखो अगला सवाल आपके सामने है, ट्राई करें पहले आप खुद। Eight man can complete a work in twenty days, eight women can complete the same work in thirty two days. चाहे वो काम आठ महिला करे, सॉरी आठ आदमी करे, उनको बीस दिन का टाइम लगता है, और अगर वो काम अगर आठ वुमेन द्वारा किया जाए तो उनको थर्टी टू डेज का टाइम लगता है। यहाँ तक क्लियर है? यहाँ से अपन पहले तो मैन वुमेन का रेशियो निकाल देते हैं, कितना आएगा। देखो चार से काटने पर आठ और चार से काटने पर पांच, मैन वुमेन का रेशियो मुझे मिल गया। पूछा क्या गया है कि in how many days will five man and eight women together can complete the same work. फिर से वही सेम क्वेश्चन है, आप चाहे वैल्यूज यहाँ पे रखो चाहे वैल्यूज यहाँ पे रखो, आपको टोटल वर्क सेम मिलेगा। तो मैं यहाँ पे रख देता हूँ, कितना आएगा देखो एट इंटू एट इंटू कितना हो गया ट्वेंटी। और क्या किसके द्वारा काम करवाना है, आठ आदमी और सॉरी पांच आदमी और आठ महिलाओं द्वारा। यहाँ पे आप आठ रखना है और वुमेन की जगह कितना रखना है आपको, पांच रखना है। देखो आठ इंटू पाँच चालीस, आठ इंटू पाँच कितने हो गए चालीस, चालीस और चालीस कितने हो गए अस्सी, ठीक है। ये देखो चार बार में कैंसिल आउट हो रहा है और ये कितनी बार में हो रहा है, दो बार में। आठ इंटू दो कितना होता है, सोलह होता है, यानी अपना आंसर कितना आएगा sixteen days. Option number D जो है वो अपना आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलते हैं देखो नेक्स्ट सवाल की तरफ। नेक्स्ट सवाल आपके सामने है, क्या कह रहा है, eighteen man can complete a piece of work in sixty three days. eighteen man can complete a piece of work in sixty three days. आगे कह रहा है nine women nine women takes one eighty nine days to complete the same piece of work. यहाँ तक क्लियर है नहीं? आगे क्या कह रहा है, how many days will four man, nine women and twelve children together take to complete the piece of work if seven children alone can complete the piece of work in four eight six days. आगे एक चीज और लिख रखी है कि अगर सात चिल्ड्रन को काम करने में फोर एट सिक्स डेज का टाइम लगता है। देखो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है या नहीं है, थोड़ा कैलकुलेटिव हो सकता है लेकिन क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है। क्या करना है अपन इसको सॉल्व करते हैं। देखो नाइन से अगर मैं कैंसिल आउट करता हूँ, क्या ये नाइन से कटता है? नाइन से देखो इसको काटा एक बार में कट रहा है, नाइन से मैंने इसको काटा तो ये दो बार में कट रहा है, और नाइन से जब मैं इसको काटता हूँ देखो नौ इंटू पाँच पैंतालीस तक तो हो गए, और तीन उधर भेजता हूँ तो कितना आ जाएगा चार, चौपन। यहाँ तक देखो क्लियर है या नहीं है? उसके बाद तीन से अगर मैं काटता हूँ, देखो तीन से इसको काटता हूँ ये ट्वेंटी वन मुझे मिल रहा है, तीन से जब काटता हूँ तो छह और तीन मिल रहा है, और तीन से जब काटता हूँ तो कितना मिल रहा है अठारह मिल रहा है। देखो यहाँ तक ठीक है। उसके बाद सात से काटता हूँ, सात से ये नौ मिल रहा है, सात से अगर इसको काटता हूँ तो यहाँ पे कितना मिल रहा है तीन। फाइनली देखो एक बार मिला क्या है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ six man nine women and eighteen children, ठीक है। और फर्दर अगर किसी चीज से कटता है तो मैं काट देता हूँ, तीन से कटेगा अपने पास यहाँ पे, ये तीन से कटेगा कितना आएगा देखो टू मैन, तीन से काटने पर थ्री वुमेन और थ्री से काटने पर सिक्स चिल्ड्रन। मैंने बताया था आपको कि यहाँ से आपको मैन, वुमेन और चाइल्ड की एफिशिएंसी का पता लगाना है, तो आप क्या करो रेसिप्रोकल में लिख लो, जो भी चीज आपके पास है उसको व्युत्क्रम के रूप में लिख लो। तो क्या कर देते हैं देखो छह से सबको मल्टीप्लाई करा दो ताकि फ्रैक्शन हट जाए। तो यहाँ पे कितना मिलेगा तीन, यहाँ पे कितना मिलेगा दो और यहाँ पे कितना मिलेगा एक। ये क्या है अपने पास एफिशिएंसी का रेशियो है, मैन, वुमेन और चिल्ड्रन की एफिशिएंसी का रेशियो है। ये रेशियो चाहे आप यहाँ पे पुट करो, चाहे आप यहाँ पे पुट करो, चाहे आप यहाँ पे पुट करो, आपको सेम वैल्यू मिलेगी। और वो सेम वैल्यू अपनी क्या होती है, टोटल वर्क होता है, ध्यान रखना है। ये जो वैल्यू है हमेशा आपको मेन इक्वेशन के अंदर रखनी है, ना कि आपने काटने के बाद क्या वैल्यू निकाली है इसके अंदर। ये जो मेन इक्वेशन है इसके अंदर आपको वैल्यू रखनी है। तो मेन इक्वेशन क्या है, एटीन इंटू मैन, मैन की जगह मैं रख देता हूँ three into sixty three divided by, काम करवाना किससे है मुझे, इनसे करवाना है, तो यहाँ पे ये वैल्यू रख देता हूँ। देखो तीन रखता हूँ कितना आएगा चार इंटू तीन, फिर नौ इंटू दो प्लस कितना आ जाएगा बारह, कितना हो गया देखो बारह प्लस अठारह प्लस बारह कितने हो गए तीस, तीस और बारह कितने हो गए फोर्टी टू, यानी यहाँ पे मुझे कितना मिलेगा देखो फोर्टी टू। यहाँ तक क्लियर है। अब इसको कैंसिल आउट करते देते हैं, सात से काटते हैं, ये कितनी बार कटेगा छह बार में, सात से इसको काटा नौ बार में, तीन से देखो ये दो बार में कट रहा है, ठीक है, और दो से कितनी बार में नाइन टाइम्स कट रहा है। नाइन इंटू नाइन कितना होता है अपने पास एट्टी वन होता है। यानी अपना आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का, एट्टी वन डेज का टाइम लगेगा अगर चार आदमी, नौ महिलाएं और बारह चिल्ड्रन उस काम को करते हैं। ऑप्शन नंबर डी जो है अपना आंसर हो गया। क्लियर है? आई होप आपको सवाल अच्छे से समझ में आया आ रहे होंगे, ये सारे के सारे एक टाइप के अंदर चल रहे हैं। देखो नेक्स्ट सवाल आपके सामने है, खुद ट्राई करो पहले। sixteen man can finish a work in twenty four days, sixteen man can complete a piece of work in twenty four days while forty eight boys can finish the same work in sixteen days। ठीक है, यहाँ तक ये अपन को चीज दे रखी। क्या कह रहा है देखो क्वेश्चन आ गई, क्वेश्चन थोड़ा इस बार चेंज है। क्या कह रहा है, twelve man started the work, बारह आदमियों ने काम किया, आफ्टर फोर डेज, और फोर डेज तक काम किया। चार दिन के बाद यहाँ पे ट्वेल्व बॉयज ज्वाइंड देम, बारह आदमी तो थे ही, इनके साथ बारह बॉयज और आ गए काम पे। In how many days can they finish the remaining work, तो ये जो रिमेनिंग वर्क है अब वो कितने दिन के अंदर खत्म हो जाएगा। देखो यहाँ तक कोई डाउट है या नहीं है? बिल्कुल जो क्वेश्चन है मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। अब पहली चीज अपन क्या कर देते हैं कि मैन और बॉय की एफिशिएंसी का रेशियो निकाल देते हैं। कितना मिलेगा, 48 into sixteen divided by sixteen into twenty four. आठ से सोलह से तो सोलह काट ही देते हैं अपन डायरेक्टली, और उसके बाद ये कितना आ रहा है देखो टू एच टू वन आ रहा है।
कितना आ रहा है, टू एस टू वन आ गया। ये जो टू एस टू वन है, चाहे आप यहाँ पे रखो चाहे आप यहाँ पे रखो, आपको क्या मिलेगा, सेम वैल्यू, और वो सेम वैल्यू क्या होती है, टोटल वर्क। तो ये वैल्यू मैं यहाँ पे रख देता हूँ, देखो टू यहाँ पे रख देता हूँ, कितना हो जाएगा ये बत्तीस इंटू चौबीस, देखो बत्तीस इंटू चौबीस हो गया, और बत्तीस इंटू चौबीस को फर्दर मैं मल्टीप्लाई करता हूँ, कितना आएगा, चौबीस इंटू तीन कितना होता है बहत्तर, और बहत्तर और चार कितने हो गए छिहत्तर। मतलब ये जो six seven six eight units है वो अपना क्या है, टोटल काम है। ये टोटल काम पहले तो चार दिन तक थोड़ा पोर्शन किया गया बारह आदमियों द्वारा, एक आदमी एक दिन में दो यूनिट करता है, तो बारह आदमी एक दिन में कितने यूनिट कर सकते हैं, देखो बारह इंटू दो चौबीस यूनिट कर सकते हैं। और अगर एक दिन में चौबीस यूनिट काम होता है तो चार दिन में कितना काम हुआ होगा, चार दिन में छियानवे यूनिट जितना काम हुआ होगा, है या नहीं है। मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक छियानवे यूनिट का काम है और वो पूरा हो चुका है। अब काम बचा कितना है, सेवन सिक्स एट माइनस का छियानवे, इतना काम पीछे रिमेनिंग बचा है। तो इसको माइनस कर लेता हूँ, कितना मिलेगा मुझे यहाँ पे दो, और सोलह में से नौ जाएंगे कितना आएंगे सात, और सात सात तो एक तो चला ही गया था, पीछे कितना बचा छः। ये जो रिमेनिंग वर्क है मेरे पास वो कितना है, छह सौ बहत्तर यूनिट का है। कितना है, छह सौ बहत्तर यूनिट का। ये छह सौ बहत्तर यूनिट का काम कौन करता है, बारह आदमी और बारह बच्चे। तो बारह आदमी यानी यहाँ पे चॉइस हो जाएगा यूनिट्स के अंदर देखा जाए, मैन की जगह मैं दो रख रहा हूँ और बॉय की जगह मैं वन रख रहा हूँ, ये कितना हो जाएगा बारह। कुल मिला के ये कितने हो चुके हैं, छत्तीस हो चुके हैं। ठीक है, तो अपना आंसर अपन को क्या मिलेगा, सिक्स सेवन टू डिवाइडेड बाई छत्तीस। देखो यहाँ तक कोई डाउट? अब देखो आगे क्या करना है, इसको सॉल्व करना है। जब मैं इसको दो से कैंसिल आउट करता हूँ, देखो दो से कैंसिल आउट करते हैं, छोटे छोटा करके ही काटते हैं, या फिर मैं डायरेक्ट चार से काट देता हूँ। देखो कितना मिलता है वन, और दो इस तरफ भेजता हूँ मैं यहाँ पे, तो छह बार में चौबीस तक जा रहा है, और तीन उधर भेजता हूँ आठ बार में, और यहाँ पे कितना आ रहा है देखो नौ। ठीक है, उसके बाद आगे अगर अपन काटते हैं नौ से, अगर मैं इसको काटने की कोशिश करता हूँ तो ये एग्जैक्ट नहीं कटेगा मेरे हिसाब से। यहाँ पे कितना आ रहा है वन, और सात उस तरफ भेजता हूँ तो कितना आ रहा है आठ, बहत्तर तक तो कट गया, फिर कितना आ रहा है छः बट्टा नौ, अठारह सही छः बट्टा नौ। ऑप्शन के अंदर फिलहाल अपने पास ये है नहीं, तो फिर से अपना आंसर क्या होगा, नन ऑफ these. आई बात समझ में नहीं आई? हो सकता है गाइस अपन ने कहीं पे कैलकुलेशन मिस्टेक भी करी हो, कैलकुलेशन एक बार आप जरूर चेक कर लें, लेकिन I hope आपको लॉजिक जो है इस क्वेश्चन का जरूर समझ में आ गया है। जहां तक मुझे लगता है इसका आंसर यही होगा और नन ऑफ these होगा, फिर भी एक बार आप कैलकुलेशन जरूर चेक कर लें। क्लियर है? तो फिलहाल देखो इस गाइज इस वीडियो के अंदर अपन इतना ही रखते हैं, आगे आने वाले पार्ट्स के अंदर अपकमिंग क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। Thank you.